हरियारम में बीजेपी सरकार के अपने ही कुछ विदाइक न राज हैं और कॉंग्रेस ये दावा कर रही है कि कुछ विदाइक उसके संपर्क मे हैं। बात करते हैं राज कुमार सेनी बीजेपी सांसद राज कुरु शेत्रि से। खट्टर साथ के कामकाद से नाखुश हैं और आप कॉंग्रेस यह दावा कर रही है कि उनके संपर्क में हैं लेकिये विधायक और सांसद जिस सक्ति के साथ सरकार का अफसरों के प्रति एटिचूट बढ़ना चाहिए वो अफसर जो हैं काफी सारे जो सरकार की नीतियों को सिर्फ धूल चटवाते रहते हैं और जंता को नराश कते रहते हैं इसके प्रतिश संग्यान लेना जितने जल्दी संग्यान हम लेंगे उतने जल्दी हमें इसका फाइदा रहेगा विधायक चीफ मिनिस्टर से सिर्फ अफसरों के प्रति कड़ा रुख अपनाने की वज़ा से नराज हैं बाकि ऐसा कोई नराजी उनकी कोई कांगरस बोलती है कि हमारे संपर्क में हैं इनका कांगरस का अपना संपर्क फड़ा है अपनी जुतम पजारों रही है आपस में लड़कर के जो है ना जो लोग विधायक दल की नेता कुछ और बोलती है विधायक कुछ और बोलते हैं यह हमें क्या पढ़ाएंगे यह अपने घर को संभालें और हमारे विधायक सोड़ा तारिक को अपने जो कुछ ग्रिवेंशीर जोती है वो आप से मिल बैठकर कर कर ल सब्सक्राइब लेकर है अगर कोई अफसर क्योंगे कम सभी करने नहीं काम कोई प्रसासन को लेकर के जो किसी की सिकायत हम लोग करते हैं तो उसके अपर तुरंत संग्यान लेना ही ज्यादा जुरूरी होती है और इसको लेकर के हम बात कर लेंगे सभी इकठे हो करके और मुझे लगता है जिस परकार के पूरे मामले को लेकर का है दो संसद होने के नांति influen coming बड़ता हैं नराज को भी देखना पड़ता है और साथी को भी देखना पड़ता है सभी को देखना पड़ता है सरकार को साथ लेके चलना होता है मजबूरी होती है जो कि बीजेपी सानसद हैं कुरीश शेत्र से जहां विधायक नाराज हैं वहीं सानसद होने के नाते उनकी भी अपनी नाराज गी है जा टारक्षण विबात को लेकर भले ही दावे करें लेकिन ये जरूर है नाराजगी चीप आते हुए तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस पर सि बाली मुझे लिए